नमस्कार साथियों, Career Point यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आ गए हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, आप इस वीडियो को अंत तक लगाइएगा। अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। और फ्रेंड्स प्लीज वीडियो को लाइक करना, अपने सभी दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर सभी जगह शेयर करना। अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दीजिएगा और अपना फीडबैक इस वीडियो के अंत में जरूर दीजिएगा। तो चलिएगा दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और याद रखना, डेली ये वीडियो आपको सुबह छः बजे प्रोवाइड कराया जाता है, तो डेली इस क्विज को लगाएगा सुबह छः बजे। तो चलिएगा आज के सेशन को शुरू करते हैं। देखिए आज का पहला क्वेश्चन। तो, तो फ्रेंड्स देखिएगा, आज का पहला क्वेश्चन है, चोल राजाओं की राजधानी कहाँ थी? चोल राजाओं की राजधानी कहाँ पर थी? तो दोस्तों याद रखना तंजोर। ऑप्शन सी तंजोर आपका राइट आंसर होगा। और दोस्तों याद रखना, इस वीडियो में हम आपको टॉप 100 क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, तो इस वीडियो को अंत तक लगाना है और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। तो चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिर, और वीडियो को लाइक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम 1959 में कहाँ लागू की गई? सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था उन्नीस सौ उनसठ में कहाँ पर लागू की गई थी? तो नागौर में लागू की गई। कहाँ पर? राजस्थान में, राजस्थान के नागौर शहर में। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर है? विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर है? तो दोस्तों याद रखना जाम्बेजी नदी पर। ऑप्शन डी आपका जाम्बेजी नदी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, आजाद हिंद फौज का गठन कब हुआ था? आजाद हिंद फौज का गठन कब किया गया था? तो दोस्तों याद रखना 1942 में, 1942 में आजाद हिंद फौज का गठन किया गया। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दोस्तों याद रखना 8 मार्च को। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, जनगणना को संविधान के किस सूची में रखा गया है? जनगणना को संविधान की किस अनुसूची में रखा गया है? तो दोस्तों याद रखना संघ सूची में। ऑप्शन ए आपका सही होगा। और दोस्तों याद रखना, प्रत्येक 10 वर्ष में भारत में जनगणना की जाती है। प्रत्येक 10 वर्ष के अंतराल में भारत में जनगणना की जाती है और जनगणना को संघ सूची के अंदर संविधान में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, राजस्थान की राजधानी कहाँ पर है? राजस्थान राज्य की राजधानी कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना जयपुर, जिसको हम क्या कहते हैं, पिंक सिटी, गुलाबी नगर के नाम से भी जानते हैं, ये आप लोग याद रखना। तो राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, भारतीय संविधान भारत को किस रूप में वर्णित करता है? भारतीय संविधान भारत को किस रूप में वर्णित करता है? तो दोस्तों याद रखना राज्यों का संघ। ऑप्शन ए आपका राज्यों का संघ यहाँ पर राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों में लौटा देना चाहिए?
लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों में लौटा देना चाहिए? तो दोस्तों याद रखना कितने, चौदह दिन, फोर्टीन डेज में। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, शिक्षा को किस सूची में रखा गया? शिक्षा को किस सूची में रखा गया है? तो दोस्तों याद रखना समवर्ती सूची में। किसमें? समवर्ती सूची में शिक्षा को रखा गया है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए, राजस्थान के विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? राजस्थान के विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों याद रखना 200। ऑप्शन डी आपका 200 है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, मछलियों के यकृत तेल में किस विटामिन की बहुलता या प्रचुरता होती है? किसकी प्रचुरता होती है? तो दोस्तों विटामिन डी की होती है, याद रखना। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगर दोस्तों आपको ऑप्शन में विटामिन डी नहीं दिया जाता है तो याद रखना फिर होगा विटामिन ए, फिर क्या होगा? Vitamin A. Otherwise option A हमारा राइट आंसर होगा। अब चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, और याद रखना विटामिन डी हमें सबसे अधिक किससे मिलता है? तो दोस्तों याद रखना सूर्य की रोशनी से हमें विटामिन डी प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, थार मरुस्थल कहाँ स्थित है? थार मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना राजस्थान में। ऑप्शन ए राजस्थान आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के गांधी किसको कहा जाता है? राजस्थान का गांधी किसको कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना किसको? राइट आंसर होगा गोकुल भाई भट्ट को। राजस्थान का गांधी गोकुल भाई भट्ट को कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, लाफिंग गैस किसको कहा जाता है? लाफिंग गैस किसको कहा जाता है? तो याद रखना नाइट्रस ऑक्साइड को। Option B nitrous oxide right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, कमेंट करना, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना झेलम नदी के तट पर। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट करेंगे, कमेंट कीजिएगा दोस्तों, पिंक सिटी गुलाबी शहर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? पिंक सिटी गुलाबी शहर के नाम से किसको जाना जाता है? तो दोस्तों याद रखना जयपुर को। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर जयपुर को पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर और किसके बीच में हुई थी? तो दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर हेमू। पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की पहली लड़ाई, दूसरी लड़ाई हुई थी, याद रखना अकबर और हेमू के बीच में। ऑप्शन सी आपका अकबर और हेमू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, बाबरनामा के लेखक कौन है? बाबरनामा के लेखक का क्या नाम है? तो दोस्तों याद रखना बाबर, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पर है बाबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो दोस्तों याद रखना विशाख दत्त। कौन है? विशाख दत्त है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? Very very important question friends, बताइएगा जल्दी से, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो दोस्तों याद रखना उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी उपराष्ट्रपति आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों याद रखना महात्मा गांधी ने, ऑप्शन ए महात्मा गांधी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, राजस्थान के किस शहर को राजस्थान का हृदय कहा जाता है? राजस्थान के किस शहर को राजस्थान का हृदय कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना अजमेर शरीफ को, ऑप्शन सी आपका अजमेर शरीफ यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, सुंडा जल डमरू के किसके बीच में स्थित है? सुंडा जल डमरू मध्य किसके बीच में स्थित है? तो दोस्तों याद रखना जावा सुमात्रा के बीच में। किसके बीच में? जावा सुमात्रा के बीच में है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, कमेंट करना, दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना कहाँ पर है? राजस्थान में। ऑप्शन ए आपका राजस्थान यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, कमेंट करना, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो दोस्तों याद रखना बहादुर शाह जफर द्वितीय। कौन था दोस्तों? अंतिम मुगल बादशाह था बहादुर शाह जफर द्वितीय, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, देखिएगा, एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? तो दोस्तों याद रखना प्रोटीन। क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, विश्व स्वास्थ्य दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दोस्तों याद रखना सात अप्रैल को। ऑप्शन बी सात अप्रैल आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, भारत में एकमात्र ब्रह्म मंदिर कहाँ पर स्थित है? भारत में एकमात्र ब्रह्मा मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना कहाँ पर? पुष्कर अजमेर। ये कहाँ पर है? ये राजस्थान में है दोस्तों, याद रखना ये राजस्थान में है, ठीक है ना। तो ऑप्शन सी पुष्कर अजमेर में है ब्रह्मा का मंदिर। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा दोस्तों फटाफट से, ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद कहाँ पर स्थित है? ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये भी कहाँ पर है? अजमेर में। ऑप्शन बी आपका अजमेर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, विजयनगर के अवशेष किस नदी के तट पर स्थित हैं? विजयनगर के अवशेष किस नदी के तट पर हैं? तो दोस्तों याद रखना तुंगभद्रा नदी। कौन सी नदी? तुंगभद्रा नदी के तट पर है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, लिंगराज का मंदिर किस स्थान पर है?
लिंगराज का मंदिर किस स्थान पर है दोस्तों? याद रखना भुवनेश्वर पर। ऑप्शन ए आपका भुवनेश्वर यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा दोस्तों फटाफट से, पटाखा किस देश की मुद्रा है? पटाखा किस देश की मुद्रा है दोस्तों? याद रखना मकाऊ की। ऑप्शन बी मकाऊ आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना दोस्तों, अर्थशास्त्र का जनक किसको कहा जाता है? Very very important question friends, बताइएगा जल्दी से, अर्थशास्त्र का जनक किसको कहा जाता है? एडम स्मिथ को। ऑप्शन ए आपका एडम स्मिथ यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बाणभट्ट किसके दरबारी कवि थे? बाणभट्ट किसके दरबारी कवि थे? तो दोस्तों याद रखना हर्षवर्धन के। ऑप्शन सी हर्षवर्धन आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन सी चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, पोखरण में प्रथम बार परमाणु परीक्षण कब किया गया? पोखरण में पहली बार परमाणु परीक्षण कब किया गया था? 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी फोर में किया गया था। ऑप्शन बी आपका सही होगा। पोखरण कहाँ पर है? तो याद रखना ये राजस्थान राज्य में है। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, कमेंट कीजिएगा, राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों याद रखना केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कमेंट करना, भारत में पहली बार सोने के सिक्के को किसने जारी किया? भारत में पहली बार सोने के सिक्कों को किसने जारी किया था? तो दोस्तों याद रखना हिंद यूनानियों ने। किसने? हिंद यूनानियों के द्वारा किया गया था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए, कमेंट करना, रोम शहर किस नदी के तट पर स्थित है? रोम शहर किस नदी के तट पर है? तो दोस्तों याद रखना टाइबर नदी के। ऑप्शन ए आपका टाइबर नदी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, दक्षिण अमेरिका में चारागाह को क्या कहा जाता है? दक्षिण अमेरिका में चारागाह को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना पंपास। क्या कहा जाता है? पंपास के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा दोस्तों फटाफट से, राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? कितनी होती है? तो दोस्तों याद रखना ट्वेल्व। राज्यसभा में मनोनीत संख्याओं की अधिकतम सदस्यों की संख्या क्या होती है? ट्वेल्व होती है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना वाशिंगटन डीसी में। ये यूएसए की राजधानी दोस्तों याद रखना यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की राजधानी। दोस्तों इसके अंदर जो, जो डीसी वर्ड आ रहा है ना, ये डीसी वर्ड, इसका फुल फॉर्म होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। तो याद रखना विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है?
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना ये भी कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो याद रखना मनीला में। ऑप्शन डी आपका मनीला यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1919 में। ऑप्शन सी आपका सही यहाँ पर I L O international labour organisation, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना की गई 1919 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना जेनेवा में है। ऑप्शन डी आपका जेनेवा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना जेनेवा में है। ऑप्शन सी आपका जेनेवा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, रेड क्रॉस की स्थापना किस वर्ष की गई? रेड क्रॉस की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1863 में। ऑप्शन ए आपका अठारह सौ तिरसठ यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलेगा फिर नेक्स्ट देखिएगा, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर है? तो कहाँ पर है? लियोन फ्रांस में। ऑप्शन बी आपका लियोन फ्रांस यहाँ पर है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उदार ऋण खिड़की किसको कहा जाता है? सॉफ्ट लोन विंडो किसको कहा जाता है? Very very important question friends. तो देखिएगा उदार ऋण की खिड़की किसको कहा जाता है? आईडीए को कहा जाता है। आप लोग बताएंगे आईडीए का फुल फॉर्म क्या होता है, फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की स्थापना किस वर्ष की गई? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1945 में। ऑप्शन बी आपका 1945 यहाँ पर राइट आंसर होगा। 1945, 1945 आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, राष्ट्रमंडल की स्थापना किस वर्ष की गई? राष्ट्रमंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1926 में। ऑप्शन सी आपका 1926 यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, राष्ट्रमंडल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रमंडल का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना यह है लंदन में। ऑप्शन डी आपका लंदन यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस वर्ष राष्ट्रमंडल का सदस्य बना? भारत किस वर्ष राष्ट्रमंडल का सदस्य बना था? तो दोस्तों याद रखना 1949 में। ऑप्शन बी आपका उन्नीस सौ उनचास यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कमेंट कीजिएगा, नाटो की स्थापना किस वर्ष की गई?
नाटो की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1949 में। ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनचास यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कमेंट कीजिएगा, नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नाटो का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना बेल्जियम में। ऑप्शन ए आपका बेल्जियम यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कमेंट कीजिएगा, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? विश्व संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो याद रखना जेनेवा में। ऑप्शन ए आपका जेनेवा यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, कमेंट करना, सार्क की स्थापना किस वर्ष की गई? सार्क की स्थापना किस वर्ष की गई थी? याद रखना 1985 में। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, सार्क का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना नेपाल की राजधानी काठमांडू में। ऑप्शन डी आपका काठमांडू यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलिएगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, आसियान का मुख्यालय कहाँ पर है? आसियान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना जकार्ता में है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेड क्रॉस के स्थान संस्थापक किसको माना जाता है? रेड क्रॉस का स्थान संस्थापक किसको माना जाता है? हेनरी ड्यूनांट को। ऑप्शन बी आपका हेनरी ड्यूनांट यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, कमेंट करना, रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना जिनेवा स्विट्जरलैंड। ऑप्शन डी आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, कमेंट करना, अभी तक रेड क्रॉस को कितनी बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है? नोबेल शांति प्राइज कितनी बार रेड क्रॉस को अब तक मिल चुका है? तो दोस्तों याद रखना कितनी बार है? तीन बार। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा, थ्री टाइम्स याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड क्रॉस दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? रेड क्रॉस दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दोस्तों याद रखना आठ मई को। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर यहाँ पर है, आठ मई को रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, कमेंट कीजिएगा। चलेगा फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना कब हुई? एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना कब हुई थी? 1961 में। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए, एमनेस्टी इंटरनेशनल को किस वर्ष शांति पुरस्कार, शांति नोबेल प्राइज दिया गया? तो दोस्तों कब दिया गया था? राइट आंसर होगा 1977 में। ऑप्शन ए आपका जो यहाँ पर याद रखिएगा, एमनेस्टी इंटरनेशनल को नोबेल शांति प्राइज दिया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, आपसे बताएंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य क्या है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य क्या होता है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर मानवाधिकार की सुरक्षा करना एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य होता है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इंटरपोल क्या है? इंटरपोल क्या है दोस्तों? तो राइट आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन। ऑप्शन ए अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन थी? डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? World health organisation. तो बताइएगा डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन थी? तो याद रखना Rajkumari Amrita Kaur. Option A Rajkumari Amrita Kaur right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कहाँ की गई? गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कहाँ पर की गई? तो राइट आंसर होगा बेलग्रेड। ऑप्शन बी आपका बेलग्रेड राइट आंसर होगा। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, ब्रिक्स में कुल कितने देश सम्मिलित हैं? ब्रिक्स में कुल कितने देश सम्मिलित हैं? तो दोस्तों याद रखना पांच। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, डब्ल्यू टी ओ की स्थापना किस वर्ष की गई? डब्ल्यू टी ओ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना उन्नीस सौ पचानवे, नाइनटीन नाइनटी फाइव। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रहरी किसको कहा जाता है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रहरी किसको कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना डब्ल्यू टी ओ को। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। आप सभी बताएंगे डब्ल्यू टी ओ का फुल फॉर्म क्या होता है, फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को की स्थापना किस वर्ष की गई? यूनेस्को की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1946 में की गई। ऑप्शन बी आपका उन्नीस सौ छियालीस से राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, नेम का प्रथम बैठक कहां पर हुई? एन ए एम नेम की पहली बैठक कहां पर की गई थी? दोस्तों याद रखना बेलग्रेड में। ऑप्शन ए आपका बेलग्रेड यहां पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, वर्तमान में सार्क देशों के संगठन सदस्यों की संख्या कितनी है? सार्क देशों के संगठन की सदस्य संख्या कितनी है? तो दोस्तों याद रखना आठ। ऑप्शन सी आठ यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए, एपेक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? एपेक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों रखना सिंगापुर में। ऑप्शन डी आपका सिंगापुर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष की गई? ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 2009 में। ऑप्शन बी 2009 आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा सभी साथी, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है?
एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों याद रखना लंदन में। ऑप्शन सी लंदन आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला किस देश में स्थित है? मनीला किस देश में है? तो दोस्तों याद रखना फिलीपींस। ऑप्शन बी आपका फिलीपींस यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, सार्क का आठवां सदस्य देश कौन बना? सार्क का आठवां सदस्य देश कौन सा बना था? तो याद रखिएगा Afghanistan. Option D Afghanistan SAARC का आठवां सदस्य देश बना था, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, यूरोपीय संघ का अट्ठाईसवां देश कौन सा है? यूरोपीय संघ का अट्ठाईसवां देश कौन सा है? क्रोएशिया। ऑप्शन सी क्रोएशिया आपका राइट आंसर होगा, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, ग्यारह देशों ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में किस वर्ष अपनाया था? तो दोस्तों ग्यारह देशों ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में कब स्वीकृत किया? तो दोस्तों यहाँ पर आएगा प्रकार राइट आंसर होगा उन्नीस सौ पचानवे, ठीक है ना। जो ऑप्शन दिए गए हैं वो गलत हैं। तो 1995 में ग्यारह देशों ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाया था। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, वर्तमान में यूरो कितने देशों की मुद्रा हो गई है? वर्तमान में यूरो कितने देशों की मुद्रा हो गई है? तो याद रखना नाइनटीन, उन्नीस देशों की। ऑप्शन डी उन्नीस आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, वेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? वेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो याद रखना नौका दौड़ से। ऑप्शन ए आपका नौका दौड़ यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए, भारत आईसीसी का सदस्य देश किस वर्ष बना? भारत आईसीसी का सदस्य देश किस वर्ष बना था? तो याद रखना 1926 में, 1926 में भारत आईसीसी का सदस्य बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, बीसीसीआई की स्थापना किस वर्ष की गई? बीसीसीआई की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1928 में। ऑप्शन सी 1928 में बीसीसीआई की स्थापना की गई थी, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, भारत क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारत क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखना R E Grant Goel. Option D R E Grant Goel यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच का समय सीमा कितना निर्धारित है? अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच का समय सीमा कितने मिनट निर्धारित है? तो याद रखना सत्तर मिनट। ऑप्शन डी आपका सत्तर मिनट यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व कप फुटबॉल के विजेता देश कौन है?
प्रथम विश्व कप फुटबॉल का विजेता देश कौन है? तो याद रखना उरुग्वे। ऑप्शन बी आपका उरुग्वे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन है? भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन है? तो याद रखना मोहन बागान। ऑप्शन ए आपका मोहन बागान यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, फीफा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? फीफा का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों याद रखना पेरिस में। ऑप्शन बी आपका पेरिस राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, फुटबॉल का ब्लैक पर्ल के नाम से किसको जाना जाता है? फुटबॉल का ब्लैक पर्ल किसको कहा जाता है? तो दोस्तों याद रखना पेले को। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर पेले को फुटबॉल का ब्लैक पर्ल कहा जाता है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना फुटबॉल ट्रॉफी कौन है? भारत की सबसे पुराना फुटबॉल ट्रॉफी कौन है? तो याद रखना दोस्तों डूरंड कप। ऑप्शन बी आपका डूरंड कप राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट करना, वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है? वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है? तो याद रखना घुड़दौड़ से। ऑप्शन सी घुड़दौड़ आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब की गई? अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? तो दोस्तों याद रखना 1961 में। ऑप्शन सी 1961 में अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दिवसीय मैच में दोहरा शतक लगाने वाला पहला खिलाड़ी कौन है? एक दिवसीय मैच में दोहरा शतक लगाने वाला पहला खिलाड़ी कौन है? तो याद रखना दोस्तों सचिन तेंदुलकर। ऑप्शन सी सचिन तेंदुलकर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से है? पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर देखिएगा दोस्तों स्नूकर। ऑप्शन सी स्नूकर आपका राइट आंसर होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, शतरंज बोर्ड में खानों की कुल संख्या कितनी होती है? शतरंज बोर्ड में खानों की कुल संख्या कितनी होती है? तो याद रखना 64। ऑप्शन बी आपका 64 यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आज के क्वेश्चन यहीं पर कंप्लीट होते हैं। तो दोस्तों याद रखना ये वीडियो आपको डेली सुबह छः बजे प्रोवाइड कराया जाता है, तो डेली आप इस वीडियो को लगाइएगा सुबह छः बजे। और अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिएगा मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कल सुबह छः बजे। Good bye friends, take care, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।